हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। आज हम लोग पढ़ेंगे अक्टूबर और नवंबर का speedy book है current affairs, जो कि महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, चौवानवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया है? जो चौवानवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है, ये दिया गया है मिथुन चक्रवर्ती को। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। आई I F A दो हज़ार चौबीस में किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता? तो ये जीते हैं शाहरुख खान। किस मूवी के लिए? तो जवान मूवी के लिए। किस राज्य ने देसी गाय को राज्य माता का दर्जा दिया है? तो ये दिया है महाराष्ट्र ने। एक अक्टूबर 2024 को किसने हिमाचल प्रदेश की 20,300 फीट ऊंची चोटी माउंट यूनम पर तिरंगा फहराया? तो ये फहराया है अभिनीत मौर्य ने। एक अक्टूबर 2024 को पच्चीसवां लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है राजश्री बिरला को। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक अक्टूबर 2024 को कहाँ भारत के पहले ऑक्सीजन बर्ड पार्क का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया महाराष्ट्र में। कहाँ पे भारत के पहले ऑक्सीजन बर्ड पार्क के उद्घाटन किया गया? तो महाराष्ट्र में। एक अक्टूबर 2024 को सबसे तेज सत्ताईस हज़ार इंटरनेशनल रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बने हैं विराट कोहली। हारपून मिसाइल किस देश के द्वारा विकसित की गई है? तो ये की गई है संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। खो खो वर्ल्ड कप 2025 का आयोजन कहाँ पे होगा? तो ये होगा भारत में। जो खो खो वर्ल्ड कप है 2025 में, इसका आयोजन होगा कहाँ पे? तो भारत में। आईसीसी टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग में कौन शीर्ष गेंदबाज बने हैं? तो ये बने हैं जसप्रीत बुमराह। आईसीसी के गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ नौ में। मुख्यालय कहाँ कहाँ पे है? तो ये मुख्यालय है यूएई दुबई में। आगे देखेंगे, दो अक्टूबर 2024 को कहाँ बापू टावर का लोकार्पण किया गया है? तो ये बिहार में किया गया है, बिहार के पटना में। तीन अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान की शुरुआत की है? तो ये की है झारखंड में। कि, किसने पहला चाइना ओपन खिताब जीता है? तो ये जीते हैं कार्लोस अल्कराज ने। गूगल फॉर इंडिया 2024 इवेंट का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है दिल्ली में। तीन अक्टूबर 2024 को कहाँ bio CNG plant bio CNG plant वाली भारत की पहली आधुनिक गौशाला का उद्घाटन हुआ है? तो ये हुआ है मध्य प्रदेश में। कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान शुरू करेगी? तो ये करेगी उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, अक्टूबर 2024 को किसने सैफ अंडर सत्रह चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो ये जीता है भारत ने। तीन अक्टूबर 2024 में किसने सैफ अंडर सत्रह चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो ये जीता है भारत।
महाराष्ट्र सरकार किस स्वर्गीय Vasudev Gaitonde life time achievement पुरस्कार से सम्मानित करेगी? तो ये किए करेगी लक्ष्मण श्रेष्ठ को। चार अक्टूबर 2024 को भारत भारत, नेपाल और किस देश ने त्रिपक्षीय विद्युत व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं नेपाल, भारत और बांग्लादेश। कैबिनेट ने कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है? तो पांच भाषाओं को। चार अक्टूबर 2024 को कहाँ भारत के पहले सुपर कैपेसिटर प्लांट का उद्घाटन हुआ है? तो ये हुआ है केरल में। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा चार अक्टूबर 2024 को किसे चार अक्टूबर 2024 को किसे शास्त्र रामानुजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया अलेक्जेंडर डन को और ये अमेरिका के हैं। Chhatrapati Shivaji life time achievement award किसे दिया गया है? प्रदीप गांधी को। महाराष्ट्र में कहेगा शिवाजी उत्सव किसने शुरू की थी? तो महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव के प्रारंभ किए थे बाल गंगाधर तिलक अठारह सौ पंचानवे में। पाँच अक्टूबर 2024 को कहाँ की पश्मीना ऊन को जीआई टैग मिला है? तो ये मिला है लद्दाख के। पाँच अक्टूबर 2024 को किसके द्वारा करे किसने दूसरा विजाग ओपन 2024 का खिताब जीता है? तो ये जीते हैं अंगद चीमा। पाँच अक्टूबर 2024 को ब्रिटेन ने चागोस द्वीप पर किस देश को संप्रभुता सौंपने का फैसला किया है? तो ये मॉरिशस मॉरिशस देश को अपना संप्रभुता सौंपने का फैसला किया है। आगे देखेंगे, पाँच अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मोदी ने कहा बंजारा विरासत म्यूजियम का उद्घाटन किया है? तो ये किया है महाराष्ट्र में। कहेगा कि पाँच अक्टूबर 2024 में कौन फीफा वर्ल्ड कप 2026 और फीफा महिला वर्ल्ड कप दो हज़ार सत्ताईस का आधिकारिक प्रायोजक बना है? तो ये बना है लेज। जो 2026 में फीफा वर्ल्ड कप होगा ये होगा अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको में। पाँच अक्टूबर 2024 को किस राज्य में कृषि में महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए कृषि सखी योजना लॉन्च की है? तो ये की है उत्तर प्रदेश। पाँच अक्टूबर 2024 को किसे सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? तो ये सौंपा गया है पंकज अग्रवाल को। आगे बढ़ते हैं, आगे हो जाएगा जल जल जगार महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है छत्तीसगढ़ में। विस्तारा का विलय किस एयरलाइन में हो जाएगा? तो एयर इंडिया में हो जाएगा। छः अक्टूबर 2024 को किसने सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है? तो ये जीती है मानसी पारेख। किस किस फिल्म के लिए? तो कच्छ एक्सप्रेस फिल्म के लिए। सशस्त्र सैन्य प्रदर्शनी कहाँ आयोजित हुई है? तो ये हुई है छत्तीसगढ़ में। छः अक्टूबर 2024 को किसने 2024 के जैव विविधता के लिए मिडोरी पुरस्कार जीता है? तो ये जीते हैं बेरा बेरा बारोनोवा तथा एसाबेल अगस्टीना।
6 अक्टूबर 2024 को ईरानी कप किसने जीता है? तो ये जीता है मुंबई। 7 अक्टूबर 2024 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कॉलेज की लड़कियों के लिए निजुत मोइना योजना शुरू की है? तो असम शुरू की है निजुत मोइना योजना। आगे देख लेंगे, बिलियर्ड्स में सिंगापुर ओपन खिताब किसने जीता है? तो ये जीते हैं पंकज अडवाणी ने। आईडीएम द्वारा जारी वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में शीर्ष पर कौन है? तो यह है स्विट्जरलैंड। 7 अक्टूबर 2024 को भारतीय नौसेना ने अपने प्रथम प्रशिक्षण स्काई ड्रोन की तैनाती कहाँ पर की? तो ये की है ओमान में। सत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? पुरुष में तो कहेगा तो अरिजीत सिंह को। 7 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मोदी ने भारत के सहयोग से निर्मित 7000 से अधिक सामाजिक आवास इकाइयों किस देश के सौंपी है? तो यह सौंपी है मालदीव को। आगे देख लेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 7 अक्टूबर 2024 को किसे फिजियोलॉजी और मेडिसिन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? तो विक्टर एम्ब्रोस तथा गैरी रुकुन को, गैरी रुवकुन को। 7 अक्टूबर 2024 को जारी डेलाइट की रिपोर्ट के अनुसार भारत का ई कॉमर्स बाजार कब तक 325 बिलियन डॉलर पहुंच जाएगा? तो 2030 तक। भारतीय विदेश व्यापार संस्थान कहाँ अपना पहला विदेशी परिसर खोलेगा? तो ये खोलेगा दुबई में। आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर 2024 को किसे भौतिकी के नोबेल पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है जेफरी ई हिल्टन तथा जॉन जे हॉपफील्ड को। जेफरी ई हिल्टन तथा जॉन जे हॉपफील्ड को किस क्षेत्र में? तो भौतिकी के क्षेत्र में। आगे देखेंगे, 8 अक्टूबर 2024 को भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय निवेश संधि 2024 लागू हुई है? तो ये लागू हुई है संयुक्त अरब अमीरात और भारत के बीच। किस देश में रुपे कार्ड से भुगतान की शुरुआत हुई है? तो ये हुई है मालदीव में। नई दिल्ली में हमसफर नीति किसने शुरू की है? तो ये किए हैं नितिन गडकरी। चाइना ओपन 2024 खिताब किसने जीता है? कोको गॉफ। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश को ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया है? ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया है भारत को और मलेरिया मुक्त घोषित किया है मिस्र को। डब्ल्यू एच के गठन हुआ था 7 अप्रैल 1948 में। मुख्यालय हो जाएगा स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। भारत कहाँ विश्व पिक भारत कह रहा है कि कहाँ विश्व पिकल बॉल चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा मुंबई में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उस्ताद अलाउद्दीन खान महोत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो ये हुआ है मध्य प्रदेश में। 9 अक्टूबर 2024 को किस राज्य में नशीली दवाओं की तस्करी से निपटने के लिए संकल्प पहल शुरू की गई है? तो संकल्प पहल शुरू की गई हिमाचल प्रदेश में। मार्बर्ग वायरस किस देश में तेजी से फैल रहा है? तो ये फैल रहा है रवांडा में। रवांडा की राजधानी कहेगा तो किगाली हो जाएगा। आगे देखेंगे, 10 अक्टूबर 2024 को रतन टाटा जी के सम्मान में किस राज्य सरकार ने एक विशेष डाक कवर जारी किया है? तो ये बिहार राज्य। कह रहा है कि रतन टाटा जी के सम्मान में किस राज्य सरकार ने एक विशेष डाक कवर जारी किया है? तो राज्य हो जाएगा बिहार। 10 अक्टूबर 2024 को डिजी लॉकर ने निर्बाध पहुंच के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो ये साझेदारी की है उमंग ऐप के साथ। किस देश ने किस कह रहा है किस देश के नीमा रिंजी शेरपा दुनिया की 14 सबसे ऊंची चोटियों पर चढ़ने वाले सबसे युवा पर्वतारोही बन गए हैं? तो ये नेपाल के हैं। किस देश के नीमा रिंजी शेरपा दुनिया की 14 सबसे ऊंची चोटियों पर चढ़ने वाले सबसे युवा पर्वतारोही बन गए हैं? तो ये नेपाल के। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ रिस्क कह रहा है कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल्स का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है मुंबई में। लीजेंड्स लीग क्रिकेट टूर्नामेंट कहाँ शुरू हुआ है? तो कश्मीर घाटी में शुरू हुआ है लीजेंड्स लीग क्रिकेट टूर्नामेंट। आगे बढ़ेंगे, अटल पेंशन योजना के तहत सकल नामांकन कितने करोड़ के पार पहुंच गया है? तो 7 करोड़ के पार पहुंच गया है। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? जो अड़तीसवां राष्ट्रीय खेल होगा ये होगा उत्तराखंड में, सैंतीसवां हुआ था गोवा में। किस देश के किस देश के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा की है? तो यह स्पेन के हैं। सेना कमांडर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा गंगटोक में। आगे देखेंगे, 11 अक्टूबर 2024 को भारतीय पुरुष टीम ने एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो ये जीता है कांस्य पदक। और ये कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था कजाकिस्तान में। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान 105वां है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में भारत के कौन सा स्थान है? तो 105वां। 11 अक्टूबर 2024 को कहाँ दुनिया के सबसे ऊंचे इमेजिंग चेरेनकोव टेलीस्कोप का अनावरण किया गया है? तो ये किया गया है लद्दाख में। टाटा ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? नोएल टाटा को। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कहाँ के संगठन हिज्ब उत तहरीर पर प्रतिबंध लगाते हुए उसे आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो ये हो जाएगा यरूशलेम का। आगे देख लेंगे, आरबीआई ने यूपीआई वॉलेट की सीमा 2000 से बढ़ाकर कितनी कर दी है? तो ये कर दी है 5000। किस देश की किस देश की निहोन हिंडाल्को ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज 2024 दिया जाएगा? तो ये है जापान का। निहोन हिंडाल्को ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज मिलेगा 2024 में, तो ये कहाँ का है? तो जापान का है। जापान को उगते सूर्य का देश कहते हैं, डूबते सूर्य के देश कहेगा तो ब्रिटेन हो जाएगा। सदुल्ला बथुकम्मा समारोह कहाँ पे आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है तेलंगाना में। बिहार के किस जिले में राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा कैमूर में। जबकि पहला कहेगा तो पहला के नाम हो जाएगा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व और ये है पश्चिमी चंपारण में। ग्यारह अक्टूबर 2024 को किस देश में जोसेरे सवरी मंदिर से देवी काली का मुकुट चोरी हुआ है? तो ये चोरी हुआ ये कहाँ से? तो बांग्लादेश से। कह रहा है कि किस देश में जोसेरे सौरी मंदिर से देवी काली का मुकुट चोरी हुआ है? तो ये हुआ बांग्लादेश में। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की रिपोर्ट के अनुसार 1970 के बाद वैश्विक वन्यजीव वन्यजीव संख्या में कितने प्रतिशत की गिरावट हुई है? तो ये हुई तिहत्तर प्रतिशत। ग्यारह अक्टूबर 2024 को कहाँ आयुध आयुध पूजा मनाई गई? तो ये मनाई गई है तमिलनाडु में। बारह अक्टूबर 2024 को जारी नाबार्ड सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण परिवारों को औसत मासिक आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो ये हुई है संतावन प्रतिशत की। नाबार्ड के गठन हुआ था बारह बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी में और कहेगा किस समिति के तहत? तो शिवरामन समिति के तहत मुख्यालय मुंबई हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है बारह अक्टूबर 2024 को किस देश ने इजराइल के साथ राजनयिक संबंध तोड़ने की घोषणा की है? तो ये घोषणा किया है निकारागुआ। बारह अक्टूबर 2024 को कहाँ भारत डिजिटल कृषि सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। बारह अक्टूबर 2024 को सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने कहाँ बहुलक्ष्य उपकरण अग्निवस्त्र लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है गंगटोक में। बारह अक्टूबर 2024 को किस देश में दसई त्यौहार मनाया गया? तो मनाया गया है नेपाल में। आगे देखेंगे, बारह अक्टूबर 2024 को भारतीय तेज तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज को किस राज्य सरकार ने डीएसपी नियुक्त किया है? तो ये राज्य सरकार तेलंगाना हो जाएगा। तेरह अक्टूबर 2024 को भारतीय नौसेना जहाज शार्दुल अपनी लंबी दूरी की प्रशिक्षण तैनाती के हिस्से के रूप में कहाँ पहुँचा है? तो ये पहुँचा है दुबई। तेरह अक्टूबर 2024 को किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री ने अपनी पुस्तक अनसील्ड लॉन्च की है? तो ये हो जाएंगे ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री। तेरह अक्टूबर 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू ने तीन अफ्रीकी देशों की यात्रा के पहले चरण में कहाँ पे पहुंची हैं? तो पहले चरण में अल्जीरिया पहुंची हैं। आगे देखेंगे, कह रहा है कि भारत और किस देश के बीच अभ्यास कंजिंद के आठवें संस्करण का समान उत्तरा समापन उत्तराखंड में किया किया गया? तो ये हो जाएगा कजाकिस्तान। जो कजिंद जो कजिंद है ये किसके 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 बीच युद्ध अभ्यास है? तो ये भारत और कजाकिस्तान के बीच का है, जिसका समापन किया गया था दूसरा दो हज़ार चौबीस में कहाँ पे? तो उत्तराखंड में। किस राज्य में कह रहा है किस राज्य में विद्या आरंभ उत्सव मनाया गया? तो ये मनाया गया है केरल में। तेरह अक्टूबर 2024 को दिल्ली मेट्रो की किस लाइन को कार्बन न्यूट्रल प्रमाण पत्र दिया गया है? तो ये दिया गया है ब्लू लाइन को। प्रतिष्ठित अलाई बलाई समारोह कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है तेलंगाना में। आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2025 की मेजबानी कौन करेगा? तो ये करेगा भारत। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा चौदह अक्टूबर 2024 को कौन चीन में माउंट सीसापांगमा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बन गए हैं? तो ये हो जाएंगे अर्जुन वाजपेयी। कहाँ पे? तो माउंट सीसापांगमा पर चढ़ने वाले प्रथम भारतीय बने अर्जुन वाजपेयी और ये चीन में है। दसवां भारतीय दसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गुवाहाटी में। आगे देखेंगे, राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार किसे मिला है? तो राजकुमार हिरानी को। किस राज्य में राज्य कौशल विश्वविद्यालय का नाम बदलकर रतन टाटा के नाम पर रखा जाएगा? तो ये राज्य हो जाएगा महाराष्ट्र। किस राज्य में राज्य कौशल विश्वविद्यालय का नाम बदलकर रतन टाटा के नाम पर रखा जाएगा? तो महाराष्ट्र हो जाएगा। चौदह अक्टूबर 2024 को कौन प्रतिबंधित प्रौद्योगिकी का रूस का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बना है? तो ये बना है भारत। जाति सर्वेक्षण शुरू करने वाला तीसरा राज्य कौन बन गया है? तो तीसरा हो जाएगा तेलंगाना, पहला राज्य कहेगा तो बिहार है। विश्व का सबसे अमीर शहर कौन घोषित किया गया है? तो ये किया गया है अबू धाबी। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा पचहत्तरवीं अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री कांग्रेस कहाँ शुरू हुई है? तो ये शुरू हुई है मिलान में। पंद्रह अक्टूबर 2024 को किस आईआईटी ने बच्चे के लिए जगह बचाने वाला बहुउद्देशीय फर्नीचर विकसित किया है? तो ये हो जाएगा आईआईटी गुवाहाटी ने। कौन सा देश इजराइल को उन्नत उन्नत थाड मिस, मिसाइल रक्षा प्रणाली भेजेगा? तो ये भेजेगा अमेरिका। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा सोलह अक्टूबर 2024 को कहाँ सेना ने सेना ने काकसर ब्रिज का नाम बदलकर कैप्टन अमित शाह भारद्वाज सेतु रखा है? तो ये रखा है लद्दाख में। लद्दाख भारत के सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। सोलह अक्टूबर 2024 को कौन भारतीय महिला cricketer ICC hall of fame में शामिल हुई है? तो ये हुई है नीतू डेविड।
जम्मू कश्मीर का उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं सुरेंद्र कुमार चौधरी। सुरेंद्र कुमार चौधरी बने हैं। सोलह अक्टूबर 2024 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश में मानद डायरेक्ट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है अल्जीरिया देश में। जबकि अफ्रीका के तीन दिवसीय पर निकली हैं तो पहला गई है अल्जीरिया में, तो उसी के द्वारा मानद डायरेक्ट की उपाधि से सम्मानित किया गया है भारत के राष्ट्रपति को। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फ्लाइंग फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये किया गया है हिमाचल प्रदेश में। पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जीता है उड़ीसा। फेमिना मिस इंडिया 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है निकिता पोरवाल। सत्रह अक्टूबर 2024 को किसे भारत का दूसरा सबसे बड़ा तितली विविधता केंद्र घोषित किया गया है? काजीरंगा नेशनल पार्क को, जो कि ये असम में है और ये प्रसिद्ध है एक सींग वाला गेंडा के लिए। सत्रह अक्टूबर 2024 को किसे भारत का दूसरा सबसे बड़ा तितली विविधता केंद्र घोषित किया गया है? तो ये किया गया है काजीरंगा नेशनल पार्क को, जो कि असम में स्थित है। मेरा मेरा हो चोंगबा महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो ये मणिपुर में। आगे देखेंगे, सतासीवीं अखिल भारतीय वन खेल प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई है? तो ये शुरू हुई है रायपुर में। नौ हजार टेस्ट रन बनाने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? तो विराट कोहली। अठारह अक्टूबर 2024 को भारतीय नौसेना के पहले प्रशिक्षण स्क्वाड्रन ने कहाँ लंबी दूरी की प्रशिक्षण तैनाती पूरी की? तो ये पूरी की है मनामा में। अठारह अक्टूबर 2024 को किस राज्य सरकार ने आवासीय विद्यालयों का नाम महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो ये राज्य सरकार हो जाएगा कर्नाटक। अठारह अक्टूबर 2024 को कटी बिहू त्यौहार कहाँ मनाया गया? तो ये मनाया गया है असम में। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा अठारह अक्टूबर 2024 को भारत सरकार ने किसके साथ स्कैम से बचो अभियान शुरू किया है? तो ये शुरू किया है मेटा के साथ। उन्नीस अक्टूबर 2024 को किस राज्य ने यातायात नियमों के उल्लंघन पर नज़र रखने के लिए सिटीजन सेंटिनल ऐप लॉन्च किया है? तो ये राज्य हो जाएगा केरल। कौन कौन सा आईआईटी दुबई में वैश्विक अनुसंधान केंद्र शुरू करेगा? तो ये करेगा आईआईटी मद्रास। किस राज्य में अस्पताल में पिंक अलार्म लगाए गए हैं? तो ये लगाए गए हैं मध्य प्रदेश में। उन्नीस अक्टूबर 2024 को कौन पचासवां अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है? तो ये बनी है बाला देवी। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा 20 अक्टूबर 2024 को भारतीय तटरक्षक बल ने कहाँ सागर कवच तटीय सुरक्षा अभ्यास आयोजित किया है? तो ये किया है गुजरात तथा दमन एवं दीव में। भारतीय तटरक्षक बल की गठन हुआ था 1977 में। कह रहा है कि 20 अक्टूबर 2024 को भारतीय रेलवे ने अग्रिम आरक्षण की अवधि को 120 दिन से घटाकर कितना कर दिया है? तो 120 दिन के घटाकर 60 दिन कर दिया है। आगे देखेंगे, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर है? तो यह है चौरासीवां स्थान पे। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत का स्थान कौन सा है? तो ये हो जाएगा चौरासीवां। इक्कीस अक्टूबर 2024 को भारत और किस देश ने गोवा तट पर संयुक्त नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर आयोजित किया है? तो ये हो जाएगा भारत और ओमान। इक्कीस अक्टूबर 2024 को टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम गेंद में 300 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं कगिसो रबाडा। दीपिका कुमारी ने तीरंदाजी विश्व कप में कौन सी पदक जीती है? तो ये जीती हैं रजत पदक। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता है? तो ये जीती है न्यूजीलैंड। कि कौन जीती है? तो न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड को क्या कहा जाता है? तो इसे दक्षिण के ब्रिटेन कहते हैं। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन वसुंधरा थ्री जीरो लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा असम के मुख्यमंत्री। कौन सी राज्य सरकार विकलांग लोगों के लिए विशेष अदालतें स्थापित करेगी? तो दिल्ली राज्य सरकार। चौबीसवीं राष्ट्रीय पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप कहाँ कहाँ पे आयोजित हुआ है? तो ये हुआ गोवा में, जो कि विजेता रहा कर्नाटक। फूल वालों की सैर उत्सव कहाँ आयोजित हुई है? नई दिल्ली में। फूल वालों की सैर उत्सव इसका आयोजन हुआ है नई दिल्ली में। आगे बढ़ेंगे, 22 अक्टूबर 2024 को ग्लासगो में होने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स में कितने खेलों को हटाया गया है? तो नौ खेलों को हटाया गया है। पहला कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था कहाँ पे? तो कनाडा के हैमिल्टन में, कब? तो 1930 में। और भारत दूसरा कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत भारत भाग लिया था, भारत दूसरा में, और ये हुआ था लंदन में उन्नीस सौ चौंतीस में। चक्रवाती तूफान दाना दाना को किस देश ने नाम दिया है? चक्रवाती तूफान जो दाना है कह कौन सा देश नाम दिया है? तो ये दिया है कतर ने, और यह आया था पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में। सतासीवीं अखिल भारतीय वन खेल प्रतियोगिता कहाँ संपन्न हुई? तो ये रायपुर में। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी किस देश ने किया है? तो ये किया है रूस ने। डब्ल्यू एच ओ ने किसे मलेरिया मुक्त घोषित किया है? तो ये मलेरिया मुक्त घोषित किया है मिस्र को। और डब्ल्यू एच ओ के गठन हुआ था सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में। मलेरिया मुक्त घोषित किया है मिस्र को और ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया है भारत को। ट्रेकोमा से प्रभावित होने वाला अंग कहेगा तो आँख हो जाएगा, और मलेरिया से प्रभावित होता है पलिहा या तिल्ली। किसे किसे कालिदास सम्मान पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? रघुपति भट्ट को। कालिदास कालिदास सम्मान पुरस्कार प्रदान किया जाएगा काली किसे? तो रघुपति भट्ट को। आगे देख लेंगे, भारत और पाकिस्तान ने करतारपुर कॉरिडोर को कब तक बढ़ाया है? तो ये दो हज़ार उनतीस तक। करतारपुर में सिखों के जो प्रथम गुरु थे उनकी मृत्यु हुआ था, कौन थे? तो गुरु नानक की मृत्यु पंद्रह सौ उनचालीस में हुआ था। तेईस अक्टूबर 2024 को संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कोप सोलह कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कोलंबिया में। चौबीसवीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप किसने जीती है? तो ये जीती है कर्नाटक। आयोजन कहाँ पे हुआ था? तो गोवा में। कौन सा देश एडीबी के उनहत्तरवां सदस्य बन गया? तो इजराइल जो देश है एडीबी के उनहत्तरवां सदस्य बना है। एडीबी की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ छाछठ में। मुख्यालय फिलीपींस के मनीला में है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा चौबीस अक्टूबर 2024 को किसने टीम किसने टीम ने टी ट्वेंटी I में सबसे बड़े स्कोर का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया है जिम्बाब्वे। कितना? तो तीन सौ चौवालीस रन। चौबीस अक्टूबर 2024 को आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो आर अश्विन। चौबीस अक्टूबर 2024 को आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं आर अश्विन। बिहार में कहाँ पहले ड्राई पोर्ट का उद्घाटन किया गया है? तो बिहार के बिहटा में। ट्रैवल ट्रेडर्स रिपोर्ट के अनुसार भारतीय यात्रियों के लिए 2025 में सबसे लोकप्रिय गंतव्य के रूप में कौन उभरा है? तो ये उभरा है शिलोंग। शिलोंग का असम के राजधानी शिलोंग से बदलकर दिसपुर कब किया गया था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में। चौबीस अक्टूबर 2024 को किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की? तो ये हो जाएंगी रानी रामपाल। आगे देखेंगे, चौबीस अक्टूबर 2024 को भारत और किस देश के बीच सिम्बैक्स 2024 अभ्यास का इकतीसवां संस्करण आयोजित किया जाएगा? तो भारत और सिंगापुर के बीच। 25 अक्टूबर 2024 को किस देश ने वैश्विक गरीबी उन्मूलन के लिए आईएमएफ के साथ समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो ये देश हो जाएगा यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। चौ आगे देखेंगे, 25 अक्टूबर 2024 को किसे जामिया का कुलपति नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएंगे मजहर आसिफ। जामिया मिलिया इस्लामिया के प्रथम कहेगा कुलपति कौन थे? तो मोहम्मद अली जौहर थे। मोहम्मद अली जौहर वर्तमान में कहेगा तो मजहर आसिफ हो जाएंगे। 25 अक्टूबर 2024 को भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त ने किस देश के केंद्रीय चुनाव आयोग के साथ साइन किया है? तो ये किया है उज्बेकिस्तान के साथ। आगे देख लेंगे, 25 अक्टूबर 2024 को सत सत्रहवां अर्बन मोबिलिटी इंडिया सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है गांधीनगर गुजरात में। 25 अक्टूबर 2024 को किस राज्य सरकार ने कक्षा 10 के लिए उत्तीर्ण अंक कम करने का प्रस्ताव रखा है? तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र। और ये रखा है साइंस और मैथ में। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? हरियाणा के कुरुक्षेत्र में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हो जाएगा 25 अक्टूबर 2024 को जारी फीफा रैंकिंग 2024 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो ये शीर्ष पर रहा है अर्जेंटीना। कहेगा कि फीफा का गठन कब हुआ था? तो 1904 में, मुख्यालय ज्यूरिख हो जाएगा। 2022 के जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था उसका विजेता अर्जेंटीना ही था। आगे देख लेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा 25 अक्टूबर 2024 को किसे सखारोव पुरस्कार 2024 देने की घोषणा की गई है? तो ये की गई है Maria Corina Maria Corina Machado एवं एडमंड गोंजमेल उरुतिया को। मारिया कोरिना मचाडो एवं एडमंडो गोल्मेज उरुतिया को। 25 अक्टूबर 2024 को किसने इक्कीसवें पशुधन गणना अभियान की शुभारंभ किया है? तो ये किए हैं श्री राजीव रंजन सिंह। और पशु जो कहेगा पशुधन गणना कितने वर्ष पर होता है? तो पाँच वर्ष पे। 25 अक्टूबर 2024 को किसे महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दारा सिंह खुराना को। इनको क्या दिया गया है? तो महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार। आगे हो जाएगा विश्व न्याय परियोजना के कानून शासन सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो ये शीर्ष पर रहा है डेनमार्क। कह रहा है कि 26 अक्टूबर 2024 को कहाँ एशियाई सुनहरी बिल्ली की पुनः पुष्टि की गई है? तो ये की गई है मानस राष्ट्रीय उद्यान में और ये असम में है। एनटीपीसी और भारतीय सेना कहाँ सौर हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड स्थापित करेंगे? तो ये करेंगे लद्दाख में। लद्दाख वर्तमान में सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। 26 अक्टूबर 2024 को कौन कोयले से विद्युत उत्पादन बंद करने वाला पहला देश बन गया है? तो ये बन गया है यूके यानी कि ब्रिटेन। ब्रिटेन को डूबते सूर्य का देश कहते हैं। कह रहा है कि कोयले से विद्युत उत्पादन बंद करने वाला पहला देश कौन बना है? तो ये बना है ब्रिटेन। आगे देखेंगे 26 अक्टूबर 2024 को भारत ने किस देश के उम्मीदवारों के लिए चौंतीसवां रक्षा निर्माण कार्यक्रम आयोजित किया है? तो ये किया है मालदीव के मालदीव के उम्मीदवारों के लिए। सार्क कहेगा, सार्क के गठन हुआ था कब? तो सार्क के गठन हुआ था उन्नीस सौ पचासी में। सार्क में टोटल आठ सदस्य देश हैं, जिसमें हो जाएगा भारत, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और एक हो जाएगा मालदीव। तो मालदीव सार्क का सदस्य है। 26 अक्टूबर 2024 को एशिया स्वच्छ ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है सिंगापुर में। और कहेगा विश्व में एआई अपनाने वाले पहला देश कौन सा हो जाएगा? तो रैंकिंग में पहला देश सिंगापुर है।
26 अक्टूबर 2024 को मेटा और इंडिया एआई ने किस आईआईटी में सेंटर फॉर जनरेटिव एआई सृजन का अनावरण किया है? तो ये किया है आईआईटी जोधपुर। गंगा उत्सव 2024 कहाँ मनाया जाएगा? हरिद्वार, उत्तराखंड में। आगे बढ़ते हैं। 26 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत ऋण सीमा को 10 लाख से बढ़ाकर कितना की गई है? तो 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख की गई है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत हुआ था 8 अप्रैल 2015 में। किसके द्वारा लिखित पुस्तक रतन टाटा ए लाइफ प्रकाशित की जाएगी? तो थॉमस मैथ्यू के द्वारा। रतन टाटा जी की मृत्यु कब हुआ था? 9 अक्टूबर 2024 में। 27 अक्टूबर 2024 को खेल मंत्रालय ने कौन सा पुरस्कार बंद कर दिया है? तो मेजर ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार बंद कर दिया गया है। इसके स्थान पर लाया गया है और इसके स्थान पर लाइफ टाइम अर्जुन पुरस्कार लाया गया है। मेजर ध्यानचंद लाइफ टाइम पुरस्कार के स्थान पर लाइफ टाइम अर्जुन पुरस्कार लाया गया है। 27 अक्टूबर 2024 को किसे अमेरिका स्थित ग्लोबल फाइनेंस पत्रिका द्वारा शीर्ष केंद्रीय बैंकर का दर्जा दिया गया है? तो शीर्ष केंद्रीय बैंकर का दर्जा मिला है शक्तिकांत दास को और वर्तमान में ये आरबीआई के आरबीआई के गवर्नर हैं। कौन सा? तो पच्चीसवा। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा। 27 अक्टूबर 2024 को एल एन टी को किस देश में परमाणु संलयन परियोजना को लिए ऑर्डर मिला है? तो ये मिला है फ्रांस में। जो जीएसटी है, जीएसटी लागू करने वाला पहला देश फ्रांस ही है, जो कि लागू किया था उन्नीस सौ चौवन में। 27 अक्टूबर 2024 को कहाँ स्थित अगरकर अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों ने अल्जाइमर रोग के इलाज के लिए गैर विषाणु विकसित किए हैं? तो ये विकसित किए हैं पुणे। रासायनिक राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहेगा तो ये पुणे में ही स्थित है। 27 अक्टूबर 2024 को कुश्ती में भारत ने अंडर तेईस विश्व चैंपियनशिप में कितने पदक जीते हैं? तो जीते हैं दो पदक। आगे बढ़ेंगे, अगला हो जाए क्वेश्चन। 27 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के राष्ट्रपति को झारखंड की प्रसिद्ध सोहराई पेंटिंग उपहार में दी है? तो रूस के राष्ट्रपति को। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 28 अक्टूबर 2024 को जापान पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2024 में भारत के स्टार शटलर सुकांत कदम को कौन सा पदक जीता है? तो ये जीते हैं स्वर्ण पदक। 28 अक्टूबर 2024 को किसे नाफेड के नियमित एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त हुए हैं नाफेड के एमडी दीपक अग्रवाल। नाफेड के गठन हुआ था उन्नीस सौ अंठावन में, मुख्यालय नई दिल्ली है। आगे देखेंगे, अट्ठाईस अक्टूबर 2024 को सूचना अनुसार केंद्र सरकार कितनी आयु के बाद पेंशन भोगियों के अतिरिक्त अनुकंपा भत्ता देगी? तो अस्सी वर्ष के बाद। उनतीस अक्टूबर 2024 को भारत ने Sultan Johor cup junior hockey में कौन सा पदक जीता है? तो ये जीता है कांस्य पदक। उनतीस अक्टूबर 2024 को किस देश ने श्री श्री रविशंकर को अपना सर्वोच्च नागरिकता पुरस्कार प्रदान किया है? तो ये प्रदान किया है कौन सा देश? तो फिजी। जो आर्ट ऑफ लिविंग है, आर्ट ऑफ लिविंग लिविंग के संस्थापक कौन थे? तो श्री श्री रविशंकर थे। और इसका स्थापना कब किए थे? तो उन्नीस सौ इक्यासी में। उनतीस अक्टूबर 2024 को किस राज्य सरकार ने विशेष शिक्षा जोन बनाए जाने की घोषणा की? तो ये की है उत्तर प्रदेश। आगे देखेंगे, उनतीस अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा सी दो सौ पंचानवे सैन्य विमान विनिर्माण परिसर का उद्घाटन किया है? तो ये किया है गुजरात के वडोदरा में। उनतीस अक्टूबर 2024 को कहाँ बर्दा वन्यजीव अभयारण्य का उद्घाटन किया जाएगा? तो बर्दा वन्यजीव अभयारण्य का उद्घाटन गुजरात में किया जाएगा। उनतीस अक्टूबर 2024 को चिराग चिकारा ने अंडर बीस विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो यह जीता है स्वर्ण पदक। उनतीस अक्टूबर 2024 को कौन सा दिवस मनाया जाता है? उनतीस अक्टूबर 2024 में मनाया गया है नौवा आयुर्वेद दिवस, यानी कि उनतीस अक्टूबर को आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है। और उनतीस अक्टूबर को विश्व इंटरनेशनल विश्व इंटरनेशनल इंटरनेट दिवस भी मनाया जाता है। आगे देखेंगे, तीस अक्टूबर 2024 को जारी वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के रूप में करेगा कि तीस अक्टूबर 2024 को जारी वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2024 में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान हो जाएगा उनासी, प्रथम स्थान पे है डेनमार्क। तीस अक्टूबर 2024 को किस देश ने चीन के बेल्ट एंड रोड पहल को अस्वीकार कर दिया है? तो ये कर दिया है ब्राजील। ब्राजील को सांपों का देश कहा जाता है। तीस अक्टूबर 2024 को किसे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का अभी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो विपिन कुमार को। कह रहेगा कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? विपिन कुमार को। किसने इमर्जिंग एशिया कप 2024 की खिताब जीता है? तो ये जीता है अफगानिस्तान। आगे बढ़ते हैं, आगे हो जाएगा किस देश ने कह रहा है कि देश के पहले देश के पहले राइटर्स विलेज का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड के कहाँ पे? तो थाने गांव देहरादून में। इकतीस अक्टूबर 2024 को किसे प्रतिष्ठित बैलन डी'ओर पुरस्कार 2024 का विजेता घोषित किया गया है? रॉड्रिगो रॉड्रिगो हर्नांडेज कैस्केंटे को। इकतीस अक्टूबर 2024 को भारतीय तटरक्षक बल ने अदम्य और किस नाम से स्वदेशी गश्ती जहाज लॉन्च किया है? तो ये किया है अक्षर के नाम से। भारतीय तटरक्षक बल के गठन हुआ था उन्नीस सौ सतहत्तर में। आगे बढ़ते हैं, आगे हो जाएगा, किस देश की सरकार चौदह वर्ष के चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे को सार्वजनिक अस्पतालों में निःशुल्क कैंसर उपचार देगी? तो नेपाल की सरकार। इकतीस अक्टूबर 2024 को भारत और किस देश ने 2026 को संस्कृति, पर्यटन और एआई वर्ष के रूप में मनाने की सहमति व्यक्त की है? तो ये की है स्पेन। इकतीस अक्टूबर 2024 को भारतीय एयरटेल ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है किया है? तो ये शाश्वत शर्मा को। भारतीय एयरटेल किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो शाश्वत शर्मा को। और ये इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन है। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें। और मेरा जितना भी वीडियो है उसका सभी का पीडीएफ मिल जाएगा मेरा टेलीग्राम में, तो मेरा टेलीग्राम का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, या टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। Thank you.